चालीस साल से राजनीति के अंदर सक्रिय हैं पूर्व मंत्री subhash katyal. haryana के अंदर पाँच मुख्यमंत्रियों के साथ काम कर चुके subhash katyal से जानेंगे कि आखिर कौन से मुख्यमंत्री के साथ काम करके ये लगा कि वो फला मुख्यमंत्री जनता की उम्मीदों पर पूरी तरह से खरा उतरा।
कोई अवसरवादी राजनीति नहीं करना चाहता था मैं बचपन से ही। देवीलाल जी का तो ये था, बात के धनी थे, जो कह दिया सो कह दिया।
हम्म।
जब मैं लाउड स्पीकर लेकर चलता था और देवीलाल जी पीछे बीस आदमी बैठे होते दर्शक, और देवीलाल जी भाषण दे रहे हैं।
मतलब हैंडी माइक होता था और वो जो उसमें तार जुड़ी होती थी माइक ले करके, ऐसा टाइम था जी।
हाँ ऐसा अवसर था उन दिनों में, तो उस वक्त शुरू की राजनीति।
हम्म।
लेकिन एक शौक मुझे ज़रूर था कि मैं उस मशीनरी का हिस्सा बनूं जो मशीनरी भारत को विश्वगुरु बनाए।
हम्म। तो मशीनरी का हिस्सा बनने के लिए जरूरी था चुनाव लड़ना।
और उन्नीस सौ अठहत्तर में मैं पलवल हलके का जनरल सेक्रेटरी था जनता पार्टी का, और मैंने फिर एमएलए के लिए ट्राई किया पूरी जोर से।
हम्म। हम्म।
मुझे दो मंत्री भी मिले, आ, उन्होंने मुझे मुबारकबाद दी।
हम्म।
मैंने पूछा काहे की मुबारकबाद? बोला आपको CM बना रहे हैं, बहुत बधाई। उसके बाद वो बी डी गुप्ता जी को मुफ्ती बना दिया, फिर कोई बात ही नहीं हुई, मैं अपने घर वापस आ गया।
मतलब CM बनते बनते रह गए।
अब पता नहीं, अब देखो कोई शनि की साढ़े साती चल रही होगी।
चलिए, ब्रजभूषण वाला मामला रहा कि महिला पहलवान इतने समय तक धरने पर बैठी रहीं, कोई एक्शन नहीं हुआ। haryana के मंत्री हैं संदीप सिंह, जूनियर कोच ने उन पर आरोप लगाए, आज भी मंत्री हैं। क्या राजनीति के मायने बदल गए हैं क्या? तो आपने मुख्यमंत्री मनोहर लाल की कार्यशैली कैसी देखी है, उनका काम करने का तरीका कैसा है?
दस
दोस्तों नमस्कार, मैं संजय मग्गू मौजूद हूं Desh Rojana के मीडिया प्लेटफॉर्म पर और आपसे चर्चा करेंगे कि राष्ट्र हो, समाज हो या राजनीति, सभी इतिहास की या सभी ये कहें कि बुनियाद पर लिखी जाती है भविष्य की इबारत। इतिहास तय करता है कि आने वाला समय हमारा कैसा होगा और इतिहास से ही यानी कि जो पुराने लोग होते हैं, चाहे वो राजनीति के हों, समाज के हों या राष्ट्र की संरचना में अपना दायित्व निभाने वाले लोग, वो ये बताते हैं कि भविष्य के लोग किस प्रकार का आचरण करें, कैसा राजनीति के अंदर या समाज के अंदर या राष्ट्र में कैसी मिसाल कायम करें जिससे कि राष्ट्र का और समाज का गौरव बढ़े। और इसके साथ-साथ खासकर राजनीति की जब बात आती है, आज के समय में जब राजनीति का पतन हो चुका है, राजनीति गिरते स्तर की जा चुकी है, लोग ये कहते हैं कि नेताओं की शक्ल से आम जनता को इतनी मोहब्बत नहीं रही या ये कहें नफरत होने लगी है। ऐसे में बड़ा ज़रूरी हो जाता है कि समाज और राष्ट्र के सामने राजनीति के मंच से ऐसे लोग, ऐसे किरदार निकल कर आएँ कि जो नज़ीर बने, जो ये तय करें कि भविष्य की जो इबारत लिखी जाए वो कैसी लिखी जाए, जो ये फैसला करें कि जो हमारे झंडा बरदार हों, हमारे हुक्मरान हों या राजनीति को सेवा का माध्यम माना गया है, तो सेवा करने वाले ऐसे लोग हों कि जिनके चाल चरित्र और कर्तव्य में सेवा पहले दायरे में रहती हो।
कुछ इन्हीं बातों को लेकर आज स्टूडियो में मौजूद हैं और मेरे साथ मौजूद हैं haryana सरकार के पूर्व में मंत्री रहे, राजनीति के अंदर एक बहुत बड़ी अपना, आप ये कहें कि उन्होंने बहुत लंबा करियर दिया है राजनीति के अंदर, लगभग 40 साल से राजनीति के अंदर सक्रिय हैं पूर्व मंत्री सुभाष कत्याल। जानेंगे उनसे कि किस प्रकार से उन्होंने राजनीति की शुरुआत की। haryana के अंदर पांच मुख्यमंत्रियों के साथ काम कर चुके सुभाष कत्याल से जानेंगे कि आखिर कौन से मुख्यमंत्री के साथ काम करके ये लगा कि वो फला मुख्यमंत्री जनता की उम्मीदों पर पूरी तरह से खरा उतरा। ये भी जानेंगे कि haryana को जो haryana के गठन से पहले जिन्होंने, या ये कहें कि haryana के गठन के साथ जिन्होंने राजनीति की शुरुआत कर दी थी, तो आज लगभग 55 साल बाद वो haryana को कहाँ पाते हैं। इन सब सवालों के साथ मौजूद हैं पूर्व मंत्री सुभाष कत्याल के साथ। कत्याल साहब, आपका स्वागत है Desh Rojana में।
बहुत धन्यवाद।
तो कत्याल साहब, राजनीति की शुरुआत कब से और किन हालात में कैसे कैसे हुई?
सबसे पहले Desh Rojana के दर्शकों को नमस्कार।
जी।
संजय जी, मैं 1971 में गवर्नमेंट कॉलेज जींद में लेक्चरर लगा इकोनॉमिक्स का, और उसके बाद उन्नीस सौ बहत्तर में मैंने लॉ ज्वाइन कर ली और उसी वक्त से ही मैं पहले समाज सेवा काम में जुटू हुआ जुटा और साथ साथ राजनीति में भी सक्रिय रूप से हिस्सा लेने लगा।
जी। जी।
तो उन्नीस सौ बहत्तर से लेकर और आज तक अब इक्यावन साल से मैं इक्यावन साल से पूर्णतः सक्रिय हूँ। और मेरे मन में एक उमंग थी कि मैं देश के लिए काम आऊँ, समाज के लोगों की सेवा करूँ और समाज के लोगों का प्रिय बनूं।
हम्म। हम्म। हम्म।
कोई अवसरवादी राजनीति नहीं करना चाहता था मैं बचपन से ही। मेरे मन में उमंग थी जब मैं कॉलेज में पढ़ता था तब भी कि भारत विश्वगुरु बने, लेकिन एक शौक मुझे ज़रूर था कि मैं उस मशीनरी का हिस्सा बनूं जो मशीनरी भारत को विश्वगुरु बनाए।
जी। हम्म। तो मशीनरी का हिस्सा बनने के लिए जरूरी था चुनाव लड़ना।
उसके लिए जरूरी था चुनाव लड़ना।
तो 1972 में आप बता रहे हो राजनीति की शुरुआत की, यानी कि haryana के निर्माण के, haryana के गठन से ठीक छः साल बाद।
हाँ,
तो चुनाव की रूपरेखा कब से शुरू हुई बननी, चुनाव लड़ने की कब से तैयारी शुरू हुई?
चुनाव लड़ने के लिए तो उन्नीस सौ सतहत्तर में,
अच्छा, आपकी उम्र कितनी रही थी बहत्तर में?
बहत्तर में मेरी चौबीस साल उम्र थी।
चौबीस साल। तो haryana के अंदर उस समय जो चुनाव लड़ने की उम्र थी पच्चीस साल थी, यानी कि जो एलिजिबिलिटी पच्चीस साल की बनती थी, आपने राजनीति की शुरुआत कर दी चौबीस साल की उम्र में।
हाँ, अपने गांव अलावलपुर से ही शुरू कर दी थी एक ग्राम कल्याण समिति के द्वारा, और उसके तुरंत बाद ही फिर मैंने पलवल में युवा परिषद बना ली थी और वहाँ पर हमने सारे कैंडिडेट्स को बुलाया कि भाई आप क्यों एमएलए बनना चाहते हो, उन्नीस सौ बहत्तर के।
जी। हम्म। कब के चुनाव में? जी।
तो उसमें हमने जो उपयुक्त समझा कि मास्टर श्यामलाल ठीक लग रहे हैं कैंडिडेट, और हमने उसका सपोर्ट भी किया और वो एमएलए बने उन्नीस सौ बहत्तर में।
जी। जी। हम्म हम्म।
सतहत्तर में कोई व्यक्ति मेरे साथ आया मेरे पास कि जी एम एम पी की टिकट लेनी है और हमारे साथ चलो। तो हम किसी की टिकट के लिए मांगने के लिए एमपी के लिए दिल्ली आए, लेकिन वहाँ पर जनता पार्टी की
जी। हम्म। कौन सी पार्टी की टिकट मांगने के लिए? जी, यानी कि विपक्षी जो पार्टी थी जो।
या, लेकिन वो हम प्रोफेसर शेर सिंह के पास आए थे उस दिन उन्होंने कह दिया जिसके लिए हम गए थे भाई इनको टिकट तो मिल नहीं सकती।
हम्म। हम्म। किसके लिए गए थे कत्याल साहब?
एक शिव नारायण जी हमारे साथी थे, हाँ जी हाँ, तो उन्होंने स्पष्ट कहा भाई जाट को टिकट नहीं मिलेगी फरीदाबाद से, तो
जी, शिवनारायण तेवतिया। जी। तो प्रोफेसर शेर सिंह आर्य समाजी नेता थे, वो खुद भी जाट थे शायद?
आर्य समाज नेता थे, वो भी जाट थे, लेकिन उन्होंने बड़ा क्लियर कहा।
अच्छा। हम्म।
तो पंडित पंडित किरण देव वकील थे, उन्होंने कहा जी हमारे पास नॉन जाट है, सुभाष कत्याल है, तो मेरा नाम उन्होंने प्रपोज कर दिया सेवेंटी सेवन में एमपी की टिकट के लिए।
सेवेंटी सेवन में। मतलब टिकट मांगने गए थे और खुद टिकट के दावेदार बन गए।
किसी नहीं, किसी ने मांग ले किसी और ले गए थे, हाँ, लेकिन उन्होंने मेरा नाम ले दिया और फिर हम जुट गए।
बना दिया किसी ने, एक ही बात। हाँ। हम्म।
और मेरी जान पहचान तो उस वक्त भी चार पांच हलकों में तो बहुत आराम से उस वक्त थी।
तो प्रोफेसर शेर सिंह का क्या रुतबा था उस समय, क्या वो टिकट बांटने?
वो केंद्रीय मंत्री थे उस वक्त,
केंद्रीय मंत्री तो बाद में बने ना।
नहीं उस वक्त भी केंद्रीय मंत्री थे वो।
ठीक है जी जी।
तो हम गए तो थे उनके लिए टिकट के लिए थे और वह नाम मेरा प्रपोज हो गया।
हम्म।
तो खैर वो टिकट पंडित धर्मवीर वशिष्ठ को मिल गई।
हम्म।
हमने इलेक्शन में काम किया फरीदाबाद लोकसभा क्षेत्र में, सारे क्षेत्र में जाकर।
हम्म। जी।
और अठहत्तर का जो चुनाव आया वो चुनाव जीत गए।
और धर्मवीर वशिष्ठ चुनाव जीत गए। जी।
तो मैं उनका प्रिय बना, क्योंकि मैं बहुत काम किया, वर्क मैं वर्क मैं विश्वास करता हूँ, तो मैंने अच्छा कार्य किया इलेक्शन में।
हम्म। हम्म।
और उन्नीस सौ अठहत्तर में मैं पलवल हलके का जनरल सेक्रेटरी था जनता पार्टी का, और मैंने फिर एमएलए के लिए ट्राई किया पूरी जोर से।
हम्म। हम्म।
टिकट खैर मूलचंद मंगला जी को मिली उन्नीस सौ अठहत्तर में।
उन्नीस सौ बयासी में, अठहत्तर में, अठहत्तर विधानसभा का चुनाव हुआ।
हाँ, तो उसमें मैंने अप्लाई किया था, वो मुझे टिकट नहीं मिली, लेकिन मैं फिर मुझे नहीं मिली टिकट जब, तो मैंने उनका सपोर्ट किया
जी। जी।
और मैं प्रोमिनेंट एक कैंडिडेट के रूप में पलवल में एस्टेब्लिश हो गया। एमएलए बनने से पहले मैं बीसों बार हर घर में जा चुका था, साइकिल पे, तांगे में, बस में, जैसा भी मौका मिला।
नहीं नहीं, अभी आगे आएंगे। एमएलए तो आप सतासी में बने ना।
लेकिन शुरू तो जो से कर दिया था, अठहत्तर से ही
जी।
शुरू कर दिया था और पूरी तरह से हर गांव में जा रहा था, दुख में, सुख में, गमी में, खुशी में।
हम्म हम्म।
अच्छा, गांव में रहकर मैंने स्कूल की बिल्डिंग, स्कूल की चारदीवारी बनाने में, लोगों को पेंशन दिलवाने में, यानी ऐसे मैं समाज में काम भी करता था। एक मंदिर का निर्माण था अलावलपुर में, उसका मेले की का प्रबंध था।
हम्म हम्म
तो मैंने सारे काम में जनता के जो अच्छे लगते थे जनता को, जिनसे जनता को लगता था कि ये हमारे भले काम है, ऐसे कामों में जुटा रहता था, तो लोगों का प्रिय बना।
हम्म हम्म। यानी कि राजनीति समाज नीति से चलती है, तो सामाजिक कार्य करते हुए आप विधायक के पद तक आखिर पहुंच गए, जो आपका सपना था कि भारत विश्व बने बने।
उन्नीस सौ बयासी में मैं इलेक्शन लड़ा, थोड़ी सी वोट से हार गया मैं, और सतासी में फिर लोगों ने तो ये शुरू कर दिया, भाई कत्याल को टिकट नहीं दी तो हम जमानत जब्त करा देंगे।
हम्म। हम्म।
तब मुझे टिकट मिली।
सत्तासी में।
तो देवीलाल जी ने टिकट दी।
तो उन्नीस सौ बयासी में पहला चुनाव लड़ा, चुनाव हार गए थोड़े से वोटों से, उन्नीस सौ सत्तासी नंबर दो पे रहे, उन्नीस सौ सत्तासी में चुनाव लड़ा, चुनाव जीते और उसके बाद में कई चुनाव लड़े।
हाँ नंबर दो पर रहा मैं।
चलिए कत्याल साहब, उन्नीस सौ सतासी का जो समय था, आज अगर ये कहें तो एक युग बीत चुका उसको, एक पीढ़ी बदल जाती है लगभग सत्तासी से आज, यानी कि हम मान लें तो पैंतीस साल से ज़्यादा समय हो गया।
बिल्कुल ठीक। या
कितना बदलाव देखते हैं राजनीति के अंदर, कितना लोगों में बदलाव आया इन पैंतीस साल में?
नहीं, उस वक्त सादगी थी।
हम्म।
लोग बात जो
नेताओं में भी, जनता में भी, कार्यकर्ताओं में, तीनों में पूछ रहा हूँ, कितना बदलाव देखते हैं?
जनता में भी, देखो वैसे मुझसे पहले के जो नेता बनते थे यानी कांग्रेस की सरकारें होती थी तो उस वक्त तो ये चलन था कि गांव में जाके चौपाल पे बैठ जाते थे, दस बीस ठोंडे इकट्ठे हो गए और गांव का फैसला दे देते थे।
हम्म। हम्म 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 हम्म। गांव ने फैसला दे दिया, इनको वोट देनी है जी।
लेकिन मैंने संजय जी शुरू किया एक एक घर में जाना, कोई गरीब व्यक्ति की डेथ हो गई तो उसके वहाँ भी जाना, यानी किसी की बहस मर गई तो वहाँ भी जाता था मैं, मैं ईमानदार था,
हम्म। यानी कि राजनीति को एक मतलब एक जो ठोंडों से, ठुल्लेदारों से, बड़े नेताओं से चल करके, हम्म।
एक आम जनता तक पहुंचा दिया मैं, यानी पूरे इस पार्लियामेंट हलके में, यानी पूरे गुड़गांव जिले में उसमें मैं अकेला ऐसा प्रतिनिधि था या वर्कर था मैं जो हर व्यक्ति के पास पहुंच रहा था।
हम्म।
मैंने इन नेताओं को सिखा दिया कि आम जनता के पास जाना है,
मतलब जनता के पास जाए बिना बात बनेगी नहीं।
बात बनेगी नहीं।
ठीक।
और उस बात से मुझे फायदा हुआ, वरना मुझे तो कोई सीरियस लेता नहीं था।
हम्म।
और जब मैंने हर व्यक्ति तक जाना शुरू किया, गरीब से गरीब तक, तो मैं लोगों का प्रिय बना और लोगों ने मुझे दिल से एमएलए बनाया, मंत्री
हम्म हम्म हम्म। कत्याल साहब, राजनीति के अंदर आज भी कहा जाता है गरीब आदमी, आम आदमी, आम आदमी की बात करेंगे। क्या नेता जो हैं आज के कितना सरोकार रखते हैं गरीब आदमी से, कितना आम आदमी की बात रखी जाती है, कितनी उठाई जाती है?
नहीं। आजकल तो ये हो गया जी, एक तरह किस तरह बन जाओ बस, किस तरह से गरीबों का नाम लेकर और फिर अपना खुल के खेलते हैं।
मतलब राजनीति गरीब गरीब एक सीढ़ी बन गया राजनीति।
ठीक,
सतासी में आप विधायक बने, मंत्री बने, जो वो वाला दौर था उसके अंदर पाँच सात बार मुख्यमंत्री बदले गए थे।
सात बार,
और अगर मैं ये कहूँ तो आपको उस समय पर चार मुख्यमंत्रियों के साथ काम करने का मौका मिला बतौर वज़ीर, सूबे के मंत्री के रूप में। चौधरी देवीलाल की वजारत में रहे आप, चौधरी हुकम सिंह मुख्यमंत्री बने। शायद दर्शक उस युग को याद भी ना कर पाते हों, जो आज की हमारे जो नए दर्शक हैं उनको शायद ये भी ना पता हो कि उन्नीस सौ सत्तासी से उन्नीस सौ इक्यानवे का जो वो दौर था, उस दौर के अंदर जब कि देश की राजनीति बदली थी, लेकिन haryana की राजनीति ऐसी हुई थी कि पौने चार साल में सात मुख्यमंत्री बने थे। तो कत्याल साहब, चार मुख्यमंत्रियों के साथ में, क्योंकि बार बार बदले थे बीच में, आपको काम करने का मौका मिला चौधरी देवीलाल के साथ में, मास्टर हुकम सिंह के साथ में, बी डी गुप्ता जी के साथ में और चौधरी ओम प्रकाश चौटाला के साथ में।
बिल्कुल ठीक।
तो इन चारों मुख्यमंत्रियों को आपने जो इनका काम करने का तरीका देखा, अगर मैं आपसे एक एक लाइन में पूछूं कि इनका क्या स्टाइल था काम करने का, चौधरी देवीलाल का क्या तरीका था और उनके पुत्र ओम प्रकाश चौटाला का क्या तरीका था?
देखो, तीन बार तो मुझे ओथ लेने का मौका मिला चौधरी देवीलाल जी के नेतृत्व में, दो, दो बार राज्य मंत्री के रूप में और एक बार कैबिनेट मिनिस्टर के रूप में,
हम्म, मंत्री पद की। जी।
और डिपार्टमेंट हर बार बदल, बदल ही जाते थे।
हम्म।
देवीलाल जी का तो ये था, बात के धनी थे, जो कह दिया सो कह दिया, फिर उसको निभाते थे।
हम्म।
और उनके मन में लोगों की सेवा करने की बात रहती थी। लोगों तक पहुंचने के लिए वो बीस-बीस आदमियों में भाषण भी देते थे।
हम्म।
मैंने वो युग देखा है जब मैं लाउड स्पीकर लेकर चलता था और देवीलाल जी पीछे बीस आदमी बैठे होते दर्शक, और देवीलाल जी भाषण दे रहे हैं।
हम्म। मतलब हैंडी माइक होता था और वो जो उसमें तार जुड़ी होती थी माइक ले करके, ऐसा टाइम था।
हाँ, ऐ-, ऐसा अवसर था उन दिनों में।
जी।
तो उस वक्त शुरू की राजनीति।
हम्म।
तो देवीलाल जी का तो ये था कि जो कह दिया सो कह दिया, उसको निभाते थे।
मतलब चौधरी देवीलाल का देश की राजनीति में कोई तोड़ नहीं है।
और नए नए नेता उन्होंने बनाए, नए नए एमएलए बनाए, मंत्री बनाए, उन्होंने बहुत लोगों को नेता बनाया चौधरी देवीलाल जी ने।
जी।
और मुझे भी ये सौभाग्य प्राप्त हुआ कि मुझे भी उन्होंने अवसर दिया, बट मैं उनका नेता बनने का, और आज मैं उनका, आज भी उनका शुक्रगुजार हूँ, एहसानमंद हूँ।
नेता बनने का। चौधरी ओम प्रकाश चौटाला।
ओम प्रकाश चौटाला जी, बात उनमें भी वही थी, वो भी जो कह देते थे वो करके दिखाते थे, और वाकई बहुत मेहनती थे और उनकी एडमिनिस्ट्रेटिव पकड़ भी थी, लेकिन बस उनमें थोड़ा कान के कच्चे थे और वो जो बात कोई कह आए और फिर वो सुनते नहीं थे, तो उनकी ये बात उनके पतन का कारण बनी।
हम्म। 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 हम्म।
अदरवाइज वो लोगों के मन में अपना जमाने का छवि को कोशिश करते थे, मेहनत करते थे और मेहनत करके लोगों की उम्मीदों तक पूरा उतरने की कोशिश भी करते थे।
मास्टर हुकम सिंह
मास्टर हुकम सिंह जी को थोड़े समय, समय मिला काम करने का, लेकिन वो शरीफ आदमी थे, बढ़िया आदमी थे, लेकिन ज़्यादा दखलंदाजी नहीं करते थे वो किसी काम में, और पूरी तरह कोशिश करते थे, वही ठीक है।
तीन महीने लगभग। हम्म। हम्म। मास्टर हुकम सिंह जब मुख्यमंत्री थे तो एक केस आया था, रुचिका के साथ छेड़छाड़ का मामला आया था। राठौर साहब उस समय डीजीपी हुआ करते थे
हाँ हाँ।
और कहते हैं कि हुकम सिंह ने उसके अंदर, मास्टर हुकम सिंह ने उसके अंदर बोल्ड स्टेप लिया था। आपको याद है वो पल क्या वो?
हाँ जी, मुझे इतना याद है कि उसमें उन्होंने न्याय कराने की कोशिश की थी और उसके डीजीपी वो थे मेरे ख्याल में, उसके खिलाफ, उनके खिलाफ उन्होंने एक्शन लिया और जो सही बात थी उसको सपोर्ट किया उन्होंने।
हम्म। उन्होंने एक्शन लिया था, हम्म। आज के वर्तमान युग में कत्याल साहब दो मिनट के लिए वापसी वाप वहीं चलूंगा आपके साथ, सतासी वाले टाइम में एक बार फिर चलूंगा। आज के समय में ऐसे बहुत सारे मामले आते हैं। बृजभूषण वाला मामला रहा कि महिला पहलवान इतने समय तक धरने पर बैठी रहीं, कोई एक्शन नहीं हुआ। haryana के मंत्री हैं संदीप सिंह, जूनियर कोच ने उन पर आरोप लगाए, आज भी मंत्री हैं। क्या राजनीति के मायने बदल गए हैं क्या?
देखो ऐसा है, अब वो न्याय दिलवाने की हामी तो मुख्यमंत्री ने भरी है उनके साथ, जूनियर जो जूनियर कोच हैं, और उनके साथ उसके इंक्वायरी भी चल रही है, लेकिन थोड़ा लेट हो रहा है और थोड़ा जल्दी करना चाहिए उनको, मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगा।
हम्म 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 जी चलिए, बी डी गुप्ता मुख्यमंत्री थे, उनके साथ आप भी मंत्री थे।
बी डी गुप्ता जी डेढ़ दो महीने रहे लगभग, बाकी ज़्यादा मौका उनको नहीं मिला।
हम्म
मुझे सात बार शपथ ग्रहण समारोह हुआ मेरा पौने चार साल में, ग्यारह महकमे रहे मेरे पास और मुझे काम करने का पूरा मौका मिला और मैंने बड़े जोश के साथ आ, काम किया।
हम्म
मुझे ये लगता था कि मैं ने जो अहद किया है, जो मैंने संकल्प लिया है सेवा करने का, राजनीति में आने का, उसको निभाने की मैंने पूरी कोशिश की और मुझे उसमें सफलता मिली।
हम्म
मुझे हरियाणा प्रदेश के हर ज़िले में, हर कस्बे में मैं जाने का मौका मिला और मैं बड़े शौक से लोग काम करता था और लोग लोगों में बड़ी उमंग थी मेरे प्रति।
हम्म
मैं ये कहना
सुभाष जी, हैफेड के चेयरमैन रहते हुए आप मुख्यमंत्री मनोहर लाल के साथ भी काम कर चुके हैं, कैसी कार्यशैली है मुख्यमंत्री मनोहर लाल की?
बिल्कुल ठीक। देखो, मुख्यमंत्री जी ने मुझे पूरा समय दिया, पूरा मौका भी दिया काम करने का और मैं पूरे प्रदेश के कई जिलों में जाकर मैंने छापे भी डाले, लोगों को हैफेड को सुधारने का प्रयत्न भी किया और काफ़ी सुधार भी आया।
हम्म नहीं, जनता के अंदर जो मैसेज है मुख्यमंत्री का वो नेगेटिविटी वाला है। आपको तो बनाया, ठीक है, आपको मौका भी मिल गया।
नहीं, मुख्यमंत्री जी मुख्यमंत्री ये कहते थे मुझसे कि आप जाके इसको सुधारो और मैंने उनकी बात को मानते हुए और अपने स्वभाव के अनुसार भी हैफेड को सुधारने का और हैफेड प्रॉफिट में थी और हैफेड में खूब काम किया था।
मैं ये पूछ रहा हूं कि हैफेड में तो ठीक हुआ, मैं आपसे फिर वहीं आ रहा हूं कि मुख्यमंत्री मनोहर लाल की जो कार्यशैली है वो कैसी है, जनता के लिए उनकी क्या योजनाएं होती हैं, क्योंकि पिछले काफ़ी समय से अगर आप आज भाजपा में हैं तो आपकी पार्टी के जो कार्यकर्ता हैं वो भी खुले मंचों से भी कई बार आवाज़ बुलंद करते रहे हैं कि मुख्यमंत्री कार्यशैली ठीक नहीं।
हाँ।
मैं वो जानना चाह रहा हूं कि बतौर हैफेड चेयरमैन रहते हुए जो आपने उनको सानिध्य आपको मिला होगा, तो आपने मुख्यमंत्री मनोहर लाल की कार्यशैली कैसी देखी है, उनका काम करने का तरीका कैसा है?
दस दरअसल मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी बहुत लंबी लाइन खींचना चाहते हैं और ये अच्छी बात मैं समझता हूँ।
हम्म।
उनके उनमें ये है कि मैं एक ऐसी मिसाल कायम कर जाऊँ हरियाणा प्रदेश को उन्नत करने के लिए और हर विभाग में आमूल चूल परिवर्तन करना चाह रहे हैं और उस दिशा में वो बड़ी बारीकी के साथ हर विभाग को, अब जैसे जनसंवाद के द्वारा भी, कभी किसानों के बारे में, कभी मजदूरों के बारे में, कभी महिलाओं के बारे में, यानी हर महकमे में जैसे सुधार हो चुके मुख्यमंत्री करना चाहते हैं। लेकिन एक कमी मैं महसूस करता हूं कि जो उनको जो उनके स्टेप्स को जो अमली जामा पहनाए, अभी वो लोग आगे निकल के नहीं आ रहे।
हम्म।
वरना जो मुख्यमंत्री जी चाहते हैं करना, वो दिन रात मेहनत कर रहे हैं, उनको सफलता भी मिल रही है, लेकिन उनकी बातों को अमली जमा कौन पहनाए?
हम्म।
उनके प्रतिनिधि या जो और वर्कर है वो अभी उस स्तर तक नहीं कम कार पर काम कर पा रहे। मैं ये कमी महसूस करता हूँ, वरना मुख्यमंत्री जी अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहे हैं, उसमें कोई कमी
चलिए वापस एक बार एक बार एक बार वापस चलते हैं कत्याल साहब। सत्तासी का दौर जब आप मंत्री थे, बार बार सरकारें बदल रही थी। जब देश के अंदर वीपी सिंह जी प्रधानमंत्री बन गए, चौधरी देवीलाल उप प्रधानमंत्री बन गए, चौधरी देवीलाल सेंटर में चले गए, haryana में नेतृत्व परिवर्तन हुआ। एक चर्चा चली थी, हमने भी सुनी थी, बहुत छोटे थे, कि आपको मुख्यमंत्री बनाने की बात चली थी। क्या मन में वो बात उमंग कभी आज भी आती है या वो बात याद आती है तो कैसा महसूस होता है?
नहीं। देखो ऐसा है संजय जी, मुझे आज भी वो याद है कि ओएसडी सवेरे सवेरे हमारे घर आए R S Chaudhary ji,
ओएसडी कौन थे? R S Chaudhary, Devilal ji के ओएसडी थे।
तो उन्होंने मुझसे कहा, मैं सो रहा था तो मुझे उठवाया, मैं कत्याल साहब जल्दी चलो, आपको मुख्यमंत्री बना रहे हैं, दिल्ली पहुंचो।
हम्म हम्म
मैं बड़ा हैरान था, मैंने कहा मुझे मुख्यमंत्री क्यों बनाएंगे?
हम्म हम्म
मैंने उनसे कहा जी आप मुझे क्यों मजाक कर रहे हो?
हम्म
कहने लगा मैं आपसे मजाक करने के लिए आया हूँ सवेरे घर पे तो उठाने के लिए आपको। अरे भाई आपको मुख्यमंत्री बना रहे हैं, आप जल्दी चलो।
हम्म हम्म
तो मैं ना दोगे दिल्ली पहुंच गया haryana भवन में।
हम्म
मुझे दो मंत्री भी मिले, आ, उन्होंने मुझे मुबारकबाद दी
हम्म हम्म
कि भाई कत्याल साहब आपको सीएम बना रहे हैं।
हम्म
मैंने पूछा काहे की मुबारकबाद? बोला आपको सीएम बना रहे हैं, बहुत बधाई।
हम्म।
चलो मैं वहाँ बैठ गया haryana भवन में जाके। उसके बाद वो बी डी गुप्ता जी को मुफ्ती बना दिया, फिर कोई बात ही नहीं हुई, मैं अपने घर वापस आ गया।
मतलब सेम बनते बनते रह गए।
अब पता नहीं, अब देखो कोई शनि की साढ़े साती चल रही होगी।
चलिए, तो आप भी मानते हैं शनि की साढ़े साती को? या ये जो ग्रह
नहीं, अब जो जैसे अब जो देखते हैं करते हैं, जो लोग कहते हैं उसके हिसाब से बता रहा हूँ मैं कि शायद ऐसा होगा।
हम्म हम्म। अच्छा कत्याल साहब, अभी आप बता रहे थे मनोहर लाल जी की कार्यशैली के बारे में। तीन चार योजनाएं हैं इनकी, मुख्यमंत्री मनोहर लाल की। एक उनका परिवार पहचान पत्र विवादों में पूरी तरह।
हाँ।
एक उनका है फैमिली आईडी, परिवार पहचान पत्र पूरी तरह विवादों में है। एक उन्होंने नगर परिषद के जो प्रॉपर्टी के जो चला था जो पूरी तरह विवादों में है। भावांतर भरपाई योजना वो लेकर आए कि किसानों को मिलेगा, किसान रोज़ धरने पे होते हैं। क्या वो योजनाएं फलीभूत नहीं हो रही? क्या वो योजनाएं गलत लाई गई? क्या उन योजनाओं को जो अधिकारियों ने या जो जिम्मेदार लोग थे वो ठीक से उसको ढंग से लोगों के बीच नहीं ले जा पा रहे? क्या लग रहा है, क्या कारण है, या वो योजनाएं ही गलत हैं?
संजय जी ऐसा है, जब कोई नया स्टेप उठाया जाता है तो एक दिन तो पूरा नहीं होता।
हम्म हम्म
मुख्यमंत्री जी के मन में ये था कि मैं haryana में एक ऐसा युग लाऊं जिसमें आम जनता को तकलीफ ना हो, आम जनता के काम अपने आप होते रहें, भ्रष्टाचार से रहित हो। तो इस बात को सोचकर उन्होंने परिवार पहचान पत्र भी बनाए, प्रॉपर्टी आईडी भी बनाई ताकि हर एक के रिकॉर्ड हो जाए, हर एक हर चीज़ हर आदमी की प्रॉपर्टी का वो मालिक का रिकॉर्ड हो।
पारदर्शी हो।
लेकिन अभी आज का युग ऐसा है, इसमें कर्मचारी भी हैं, जो कार्यकर्ता भी हैं, जो थोड़ा भ्रष्टाचार का युग भी इसको हम पूरी कोशिश कर रहे हैं दूर करने की, लेकिन कहीं ना कहीं कसर रह जाती है। तो अभी तक वो पूरी तरह से हंड्रेड परसेंट सफल नहीं हो पाई, लेकिन जब कोई काम शुरू हुआ है तो शत प्रतिशत भी सफल होगा, उसमें कोई हिम्मत हारने की बात नहीं है।
हम्म। हम्म।
मुख्यमंत्री जी ने तो haryana प्रदेश को हिंदुस्तान का सबसे उन्नत राज्य बनाने के लिए और एक कल्याणकारी राज्य बनाने के लिए और एक ऐसा माहौल बनाने के लिए जिससे हर गरीब आदमी को, हम हर आम आदमी को ये लगे कि मेरी कोई सुनवाई हो रही है और मेरे काम अपने आप हो रहे हैं बिना किसी पैसे देने के, बिना किसी उस बात के, ये सोचकर किया था। तो उसमें छोटी मोटी की कमी है तो वो ठीक हो जाएगी, कोई ऐसी घबराने की बात नहीं है। मैं ज़रूर करता हूँ जो नेतृत्व जिनके पास प्रदेश में है, हल्के के नुमाइंदे हैं, वो थोड़ा रुचि लें, वो दफ्तरों में जाएं, वो कर्मचारियों से कहें, वो उनको परसुएड करें और पार्टी कार्यकर्ता भी परसुएड करें, तो ये और जल्दी कामयाबी मिल सकती है।
मैंने आप जब शुरू किया था तो मैंने कहा था कि राजनीति की जो या समाज की या राष्ट्र की जो इबारत लिखी जाती है मजबूत नींव पे लिखी जाती है।
बिल्कुल ठीक,
आपने एक राजनीति का युग जिया है, आज भी सक्रिय हैं या निष्क्रिय हैं?
बिल्कुल ठीक है, पूरी तरह पूरी तरह सक्रिय हूँ, पूरी तरह फुल्ली।
चुनावी राजनीति करेंगे या नहीं आगे?
अगर मुझे मौका मिल गया तो मैं ज़रूर तैयार हूँ।
जी, तो एक बात और बताएं कत्याल साहब कि आजकल मैंने आपसे पहले पूछा था कि जो पुरानी राजनीति में, यानी कि जो आज युग शुरू हुआ था haryana के निर्माण के समय, यानी कि सन छियासठ और सन बहत्तर से, और आज जब हम 2023 में हैं, उस समय के नेताओं में और आज के नेताओं में क्या फ़र्क मानते हैं? मैंने आपसे ये पूछा था।
देखो, पहले यही सुनो, आज के नेताओं में बहुत जल्दबाजी है कि मैं बहुत जल्दी करोड़पति अरबपति बन जाऊं।
दूसरा मैंने आपसे एक बात और कहा था। जी।
ये जो टेंडेंसी है ये बहुत खतरनाक है।
हम्म।
उस वक्त के नेताओं में इतनी बात नहीं थी, थोड़ी बहुत रहती होगी, मैं ये नहीं कहता कि बिल्कुल नहीं होगी, लेकिन बहुत साधारणता थी।
हम्म।
आज तो जो पंच सरपंच से लेकर और एमपी तक, मिनिस्टर तक, उनके मन में ये है कि बहुत जल्दी मैं अमीर बन जाऊं, बहुत मोटा अमीर बन जाऊं, कोई पैसे की जो हवस है वो कमी नहीं हो रही।
हम्म।
थोड़ा इसके लिए हमें अपने जो हमारी हिंदुस्तान की संस्कृति है, हमारे जो राष्ट्र की धरोहर है, हमारे सभ्यता जो है, उसको ध्यान रखते हुए सोचना चाहिए कि राजनीति में जो लोग आए वो सेवा करने के लिए आए।
हम्म।
से, राजनीति सेवा का साधन है, ये पेशा नहीं है।
ये तो ये सोचकर जब आएंगे तब देश का कल्याण और बढ़िया होगा। देखो, हम एक हज़ार एक हज़ार साल गुलाम रहे, उसका कारण भी ये था, उसमें जो राजा राजा हुआ करते थे उनके सेनापति बिक जाते थे,
हम्म। हम्म।
उनके जो काम करने वाले वही बिक जाते थे। जो मुगलों के हमले हुए या मुस्लिम आक्रांताकारी थे उनके हमले हुए या अंग्रेज आए, तो वो अंग्रेज सत्तर हजार थे सारे हिंदुस्तान में, जब पच्चीस तीस करोड़ की आबादी थी, और देश के मालिक बन गए।
हम्म। हम्म।
वो इस तरह तो बन गए, कोई पैसे की खबर तो उस वक्त भी शुरू हो गई थी।
हम्म। जिस पार्टी में आप हैं उसके नेता हैं नरेंद्र मोदी जी। 9 अगस्त को उन्होंने कहा था भ्रष्टाचार भारत छोड़ो, तो भ्रष्टाचार ने कितना झगड़ा हुआ है भारत को, क्या लगता है आपको?
देखो, मोदी जी भी भ्रष्टाचार को दूर करने के लिए पूरी कोशिश कर रहे हैं, कह भी रहे हैं और एक्शन भी ले रहे हैं। हमारे मुख्यमंत्री जी भी कह भी रहे हैं भ्रष्टाचार दूर करने के लिए और छापे पड़ रहे हैं, एक्शन भी ले रहे हैं। लेकिन अब जो समाज में बुराई होती है उसको ख़त्म करते करते टाइम लगता है। और मैं बताना चाहता हूँ, हमें अपने पाठ्यक्रम से ही, हमें बचपन से लोगों को सुधारना पड़ेगा। जब हम माता पिता अपने बच्चों को स्कूल भेजते हैं, स्कूल के अध्यापक हैं, तभी से वातावरण बनाना पड़ेगा कि ईमानदारी आए, स्वच्छता आए, वो तभी जाके आगे फलीभूत होगी। हम जब बहुत बढ़ जाती है तो उसको कंट्रोल करना बहुत मुश्किल पड़ जाता है। अब मोदी जी तो पूरी तरह लोग कोशिश कर रहे हैं कि भ्रष्टाचार दूर हो, मनोहर लाल जी पूरी कोशिश कर रहे हैं, खूब छापे पड़ रहे हैं, सारा कुछ हो रहा है।
हम्म। विपक्ष के लोगों पर सिर्फ
नहीं, अपने वालों पर भी हो रहा है, ऐसी बात नहीं है।
कितने लोग, कितने परसेंट होंगे जो आपके वाले?
लेकिन वो उसके लिए बेहतर जो तरीका है वो मैं ये समझता हूँ कि स्कूली समय से ही बच्चों में वो प्रवृत्ति जगाई जाए जिससे कि भाई आपको ईमानदार रहना है, देश के लिए जिम्मेदार नागरिक बनना है और देश के लिए जीना है, देश के लिए मरना है। ये शुरू से जब शुरू से होगा सारे कार्यक्रम तब अच्छा असर पड़ेगा।
कत्याल साहब, 2024 आने वाला है।
बिल्कुल ठीक,
2014 में आपकी सरकार बन गई थी haryana में भी और देश में भी।
बिल्कुल ठीक।
10 साल बाद भी आप कह रहे हैं भ्रष्टाचार भारत छोड़ो।
अब मैंने बताया ना आपको, अब ये जो एजुकेशन पॉलिसी बनाई है प्रधानमंत्री महोदय ने बनवाई है जो, अब उसके द्वारा ये जो शुरू से नैतिकता के बात आएंगी, नैतिकता की बात रखी जाएगी बच्चों में, शुरू से ये भावना भरी जाएगी तो उसका असर पड़ेगा।
हम्म। हम्म। तो यानी कि 30 साल बाद समझे भ्रष्टाचार कम हो जाएगा कुछ।
नहीं, तीस साल नहीं, लेकिन अब
30 साल बाद ही पढ़ाई आगे आएगी ना वो तो।
तब भी असर पड़ेगा उससे, और उससे तो नहीं मजबूत हो जाएगी। और अब जो ये साधन अपनाए जा रहे हैं दूर करने के लिए, उस पर एक्शन लिया जा रहा है कि रोक हो इस बात पे।
जहाँ तक मैं समझता हूँ भ्रष्टाचार एक गंगोत्री है, एक गंगा है, जिसके अंदर कोई आचमन करता है और कोई डुबकी लगाता है। खैर, कत्याल साहब, चौधरी देवीलाल जब थे और जब वो विपक्ष में हुए तो उन्होंने एक आंदोलन कहें या एक शुरुआत कही थी, उन्होंने कहा था राइट टू रिकॉल का होना चाहिए कि जब जनप्रतिनिधि जनता की उम्मीदों पर खरे ना उतरें तो उनको वापस बुला लिया जाए।
ठीक है, कही थी, मुझे याद है,
मनोहर लाल आज मुख्यमंत्री हैं।
बिल्कुल ठीक है।
आपकी सर, चौधरी देवीलाल का तो था कि चाहे वो सांसद हो चाहे विधायक हो, मनोहर लाल मुख्यमंत्री हैं। इन्होंने जो अभी पंचायत प्रतिनिधियों के लिए जो हुआ उसके अंदर राइट टू रिकॉल का था कि अगर सरपंच ठीक ना करे तो उनको बुला लिया जाए। आप पुराने नेता हैं, राजनीति को बहुत पास से देखा, जाना, समझा है आपने अच्छे से, लोगों को काम करने का तरीका अपना भी देखा और उन्होंने का भी देखा है। क्या वाकई जो नेता चुन कर जाते हैं अगर वो जनता की उम्मीदों पर खरे ना उतरें तो उनका नैतिक दायित्व क्या कुछ बनता है और क्या जनता को क्या करना चाहिए?
देखो, मैं बताना चाहता हूँ संजय जी, जैसे चौधरी लाल जी कहा करते थे राइट टू रिकॉल होना चाहिए, और मनोहर लाल जी हमारे मुख्यमंत्री, इन्होंने भी कहा है कि जैसे पंचायत से शुरू किया है इन्होंने, तो मैं कह रहा हूँ एमएलए तक भी होना चाहिए, एमपी तक भी होना चाहिए ये।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसके बिना काम नहीं चलेगा, क्योंकि जब कोई आदमी सेवा के लिए बना है, अब हमारा कोई प्रतिनिधि हो, हमारे पलवल का हो, फरीदाबाद का हो, रोहतक का हो, haryana का हो, दिल्ली का हो, पूरे भारतवर्ष का हो, कहीं का भी हो, उसको ये सोचना चाहिए कि मैं सेवा के लिए बना हूं और मेरा सेवा करने का नैतिक कर्तव्य है, सेवा ही राजनीति का साधन है।
हम्म।
लेकिन जब हम अपने काम में जुट जाएं, व्यक्तिगत हितों में जुट शुरू कर दें, तो राजनीति का मतलब नहीं रह जाता। नैतिक कर्तव्य ये बनता है उस आदमी को छोड़ देना चाहिए।
हम्म।
जब भी काम चलेगा तभी देश की सेवा होगी। और अब ये जो मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी ने शुरू किया पंच सरपंचों से, मैं कह रहा हूँ इसको ऊपर लेवल तक भी लाएं, इसको एमएलए और एमपी तक भी ये बात आनी चाहिए कि जो आदमी सही काम नहीं कर रहा, जनता की उम्मीदों तक सही नहीं उतर रहा, जनता से वोट लेके बन गया और फिर अपने कामों में लग गया और फिर वो पैसे देने लग गया, तो उसको रिकॉल होने का ये ज़रूर कोई तरीका होना चाहिए, उसके बिना बात नहीं बनेगी।
हम्म। यानी कि संसद में ऐसा कानून बने कि अगर जो आदमी सेवा करने के लायक, जो सेवा नहीं कर रहा है, जनता समझे कि ये सेवा के लायक नहीं रहा।
बिल्कुल बने। जो नरेंद्र मोदी जी भ्रष्टाचार दूर करने की बात कर रहे हैं, मनोहर लाल जी haryana से दूर कर रहे हैं भ्रष्टाचार दूर करने की, ये तभी संभव हो पाएगा कि जब ऐसा कोई कानून आए जिससे कि राइट टू रिकॉल का बात हो। उसके बिना स्वच्छता नरमी को कोई नहीं मान रहा आजकल, परसुएशन को नहीं मान रहे।
हम्म।
वो मैं वो बात तो हो सकती है कि बचपन से ही शुरू कर दें, स्कूलों से ही शुरू हो जाए और उसमें वो लंबा समय लगेगा।
हम्म।
तो इसलिए ऐसा कोई कानून आए और जब ये होगा तभी संभव हो पाएगा।
वो तो नैतिक शिक्षा की बात हो गई।
चलिए, और कुछ कत्याल साहब कुछ और कहना चाहें, कोई आपके अनुभव हो,
देखो, मैं तो ये कहना चाहता हूँ,
खासकर जो नए नेता बनने जा रहे हैं उनके लिए कोई संदेश अगर देना चाहें आप।
मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि अब मेरा बेटा है राजीव कत्याल, वो राजनीति में सक्रिय है पूरी रूप से। मैंने तो उसको भी कहा है, देखो भाई राजनीति में आना है तो सेवा के लिए आओ भाई, सेवा, देश की सेवा, जनता की सेवा, आम आदमी की सेवा।
हम्म।
लोगों को ये लगे कि हमारा ये नेता आ रहा है, हमारी उम्मीद तो पूरा उतर रहा है, हमारे आंसू पहुंच रहा है, तब तो कोई फायदा है राजनीति में आने का। वरना खाली तनख्वाह लेने के लिए कोई आ रहा हो तो उसका आने कोई फायदा, पेट पालने के तो और बहुत सारे तरीके हो सकते हैं।
हम्म। हम्म।
तो और भी कोई दूसरा नुमाइंदा भी है, कोई एमएलए है, एमपी है, सरपंच है, पंच है, उन सबको मैं कहना चाहता हूं कि भाई राजनीति में आ रहे हो तो सेवा के लिए आओ, बोला रोटी कमाने के तो बहुत साधन है, आप उस तरह बिजनेस करो, कोई और काम करो, वहां से रोटी कमा लोगे।
हम्म। हम्म।
लेकिन राजनीति को रोटी कमाने के लिए नहीं, राजनीति में सेवा के लिए आओ।
हम्म। हम्म।
तो मैंने राजीव कत्याल से भी ये कहा है, आजकल वो पूरी तरह एक्टिव है कि भाई अपना यही सोच के आना राजनीति में कि मुझे सेवा करनी है, मुझे राष्ट्र के काम आना है, जनता की सेवा करनी पड़े, देश सेवा करनी पड़े तो मुझे तत्पर रहना है।
हम्म।
और इस बात को मैं औरों को भी कहना चाहता हूँ कि राजनीति में आने के बाद हर व्यक्ति ये सोचे कि मेरा कर्तव्य ये है कि मेरा देश मुझे पुकार रहा है, भारत माता के लिए हमें पूरी तरह समर्पित रहना है और देश की सेवा करनी है और अपने देश को एक बार फिर विश्व गुरु बनाना है, विश्व सर्वोच्च बनाना है।
हम्म।
मैं ये एक बात कहना चाहता हूँ।
कत्याल साहब, 2024 आ रहा है, पहले लोकसभा के चुनाव होंगे देश के अंदर, फिर haryana के अंदर विधानसभा के चुनाव होंगे।
बिल्कुल ठीक।
कई लोग तैयारी कर रहे हैं अपनी। आपके प्रतिद्वंदी रहे हैं पलवल के अंदर करण सिंह दलाल, लोकसभा की तैयारी कर रहे हैं। और एक समय वो था कि आप लोकसभा के टिकट मांगते थे, आपको एक बार लोकसभा की टिकट मिल रहा था। क्या समझते हैं आगे क्या रह सकता है आधार?
देखो ऐसा है कि करण सिंह दलाल के बारे में आपने जिक्र कर दिया, वो तो राजनीतिक ज़मीन उनकी ख़त्म हो चुकी है, वो तो खाली अब एमपी का नाम ले रहे हैं, तैयारी एमएलए कर रहे हैं, ना उनको एमपी की टिकट मिलनी है, ना उन्होंने इलेक्शन लड़ना है।
हम्म।
मैं आपको बताना चाहता हूँ वो इस बारे में कोई सीरियस नहीं है वो।
हम्म।
और रही बात ये है कि मोदी जी अपना उनकी जो कार्य नीति चल रही है, उनकी जो प्रचार चल रहा है, उनका जो कार्य चल रहा है, जो उनका विकास चल रहा है, उससे haryana में दस की दस सीटें भाजपा जीतेगी, इसमें कोई संदेह नहीं है। लेकिन मैं ये ज़रूर कहना चाहता हूँ कि जो कार्यकर्ता टिकट मांगे, एमपी के जो उम्मीदवार आए या एमएलए के उम्मीदवार आए, तो वो ये ज़रूर देखी पार्टी देखे कि भाई ये वाकई सेवा करना चाहते हैं, इनकी सेवा करने की इनकी नीति है भी सही, या ये सेवा करने के लायक है भी सही, या ये सेवा कर पाएंगे, ये बात भी पार्टी को ज़रूर देखनी चाहिए। इसके बिना बात बनती नहीं है, क्योंकि खाली कोई अपना वेतन लेने के लिए एमपी बन रहा हो या एमएलए बन रहा हो, उससे देश का भला नहीं होता।
हम्म।
तो कोई भी पार्टी का जो नेता बनेगा, जो कोई एमपी बनेगा या विधायक बनेगा, उसको ये ज़रूर सोचना चाहिए पार्टी को भी कि ये पार्टी के नाम को बढ़ाएगा और पार्टी को आगे बढ़ाकर लोगों की सेवा भी करेगा, लोगों के काम आएगा, तभी किसी पार्टी का। और भाजपा तो इस बात की हामी है, भाजपा तो अपनी देश अपनी माटी की बात करती है।
हम्म।
हमारी पार्टी जो भाजपा है वो भारतवर्ष को नंबर एक बनाना चाहती है, तो उसमें ऐसे ही लोग आने चाहिए जो भाजपा को भी आगे बढ़ाएं, देश को भी आगे बढ़ाएं और गरीब जनता की आंसू पोंछने काम करें, गरीब सीढ़ी ना बने बनने के लिए।
मतलब गरीब सीढ़ी ना बने कम से कम आगे। हम्म हम्म। तो ये थे पूर्व मंत्री subhash katyal, जिन्होंने बताया कि अपने लगभग 40-45 साल के पॉलिटिकल करियर के अंदर जिन्होंने ये बताया कि चौधरी देवीलाल की वजह से वो राजनीति में यहाँ तक आए, जिन्होंने ये बताया कि मुख्यमंत्री मनोहर लाल की कार्यशैली अच्छी है, नीयत अच्छी है, लेकिन जो योजनाएं हैं उनको जनता तक पहुंचाने में कहीं कोई कमी रह रही है वो भी ठीक किया जाए। जिन्होंने ये बताया कि राजनीति के अंदर गरीब कहीं सीढ़ी ना बने, शुचिता और स्वच्छता की बातें रहें, और जिन्होंने ये भी बताया कि 2024 में भाजपा का भविष्य उज्जवल है। आने वाले दिनों में फिर ऐसी किसी हस्ती से आपको मिलवाएंगे। हमसे जुड़े रहें, देखते रहें Desh Rojana. नमस्कार, धन्यवाद।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Desh Rojana का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही Desh Rojana की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।